जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। तारीख 20 जून कॉमा 2022 को श्री महेंद्र सिंह ने हरकचंद के साथ लगभग छः बजे अपराह्न ग्राम रोजड़ी कॉमा तहसील और पुलिस थाना कॉमा आर के पुरम कॉमा जिला ग्वालियर पर स्थित खुमान सिंह कोष्ठक अभिसा पाँच कोष्ठक की दुकान से रोज़मर्रा की ज़रूरत की वस्तुएँ खरीदी थीं विराम। वस्तुओं को खरीदने के पश्चात वे दोनों गणेश नगर की ओर गए विराम। अपीलार्थी डैश अभियुक्त व्यक्ति विनोद कुमार और राहुल यादव और रवि कुमार मुकेश कोष्टक अभिसा पाँच कोष्टक की दुकान पर गए विराम। उन्होंने कुछ रोज़मर्रा की आवश्यक वस्तुओं को खरीदा और गणेश नगर की ओर चले गए विराम। तारीख 18 जून कॉमा 2022 को 9:25 बजे पूर्वाह्न के आस डैश पास मृतक रामलाल का शव गणेश नगर के नज़दीक ग्राम शिव नगर के सड़क पर पड़ा हुआ बरामद किया गया था विराम। शिकायतकर्ता के कथन पर श्री रमेश कुमार कोष्टक अभिसा एक कोष्टक का कथन दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवन के अधीन अभिलिखित किया गया था। कोष्टक जिसके अधीन मृतक रामलाल काम करता था। कोष्टक कॉमा तारीख 18 जून कॉमा 2022 को दंड संहिता की धारा 302 और 323 के साथ पठित धारा 34 के अधीन प्रथम इत्तला रिपोर्ट संख्या आठ ऑब्लिक दो हज़ार बाईस पुलिस थाना आर के पुरम कॉमा जिला ग्वालियर कॉमा मध्य प्रदेश में दर्ज की गई थी। विराम। श्री हरकचंद मृतक रामलाल का साथी है, जिसे अन्वेषण के दौरान शामिल किया गया था। विराम। उसके कथन को दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ इकसठ के अधीन तारीख चार जुलाई कॉमा 2022 को अभिलिखित किया गया था, जो इस प्रभाव का है कि सभी पाँच नेपाली कोष्टक विनोद कुमार कॉमा राहुल कोष्टक दोनों अभियुक्त व्यक्ति कोष्टक कॉमा उसने स्वयं हरकचंद कॉमा रवि और मृतक रामलाल ने तारीख 17 जून कॉमा 2022 को रात के दौरान बालाजी नगर के नज़दीक शराब पी थी।
और जब उन सभी के बीच झगड़ा हुआ तब वे सभी एक डैश दूसरे पर लातों और घूंसों से प्रहार करने लगे और अभियुक्त ने उसे और मृतक रामलाल को पीटा था विराम। श्री रवि कुमार वहाँ से तत्काल चला गया था विराम। वह कोष्टक श्री हरकचंद कोष्टक नीचे गिर गया था और क्योंकि अभियुक्त व्यक्तियों द्वारा उसे तीव्र क्षतियाँ पहुंचाई जाना अभिकथित है कॉमा वह लगभग दो घंटे के पश्चात पुनः होश में आया था विराम। वह रामलाल कोष्टक मृतक कोष्टक के पास पहुंचा विराम। उससे कोई उत्तर नहीं मिलने पर उसने यह उपधारणा की कि रामलाल अपने घर को चला गया, जिसके पश्चात वह भी चला गया विराम। उसने यह भी कथन किया कि अगले दिन कॉमा पुलिस ने उसे रामलाल की मृत्यु के बारे में सूचना दी विराम। उसने रामलाल की अभिकथित हत्या के लिए अभियुक्त व्यक्तियों को जिम्मेदार ठहराया विराम। दोनों अभियुक्तों को मृतक रामलाल कोष्टक नेपाली कोष्टक की हत्या करने के लिए दंड संहिता की धारा 302 के साथ पठित धारा 34 तथा हरकचंद को क्षतियां पहुंचाने के लिए दंड संहिता की धारा 323 के साथ पठित धारा 34 के अधीन दंडनीय अपराध किए जाने के लिए आरोपित किया गया था। विराम। दोनों अभियुक्त व्यक्तियों ने दोषी नहीं होने का अभिवाक किया और विचारण किए जाने का दावा किया। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।